What's up everyone, this is me Chaz and welcome to my channel jaz life. So guys, आज इस वीडियो में मैंने परचेज करा है एक न्यू helmet. न्यू helmet को अनबॉक्स करने से पहले मैं आपको दिखाता हूं कि पहले मैं कौन सा helmet यूज़ कर रहा था। सो आप देख सकते हो पाँच छः सौ रुपये वाला ये जो helmet होता है स्टड्स का, मैं ये यूज़ कर रहा था। मेरे को याद भी नहीं है मैंने कब लिया था। इससे पहले भी मेरे पास एक helmet था बट वो भी इसी टाइप का ही था एंड वो मेरा चोरी हो गया था, बाइक पे मैंने लगाया था, कोई तोड़ के ही ले गया था। सो फाइनली मैंने डिसाइड करा कि एक नया helmet लिया जाए। कौन सा helmet है? steelbird का है। मैं दिखाता हूं कि कौन सा है। फिलहाल ये जो है helmet, ये काफ़ी ज़्यादा बेकार helmet है because जब आप इसको पहनते हो सो काफ़ी ज़्यादा गैप रहता है एंड मैंने देखा कि गैप नहीं रहना चाहिए helmet में। पता चला कभी आपका एक्सीडेंट हुआ एंड helmet ही उतर के कहीं दूर चला गया। सो helmet होता है आपके हेड को सेव करने के लिए, सो वहां पे एक ग्रिप होनी चाहिए। सो अब इसको रखते हैं साइड में एंड जल्दी से ओपन करते हैं बॉक्स। सो, ये जो बॉक्स है आप देख सकते हो मैंने अमेज़न से मंगवाया है। सामने steelbird लिखा हुआ है, अमेज़न की यहाँ पे आपको दिख रहा है टेप। अब बिना टाइम बर्बाद किए इस बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। बॉक्स हो गया ओपन एंड मैंने ये जो मॉडल मंगवाया है वो डुअल वाइजर का मंगवाया है। सो, एक ब्लैक है एंड एक जो ट्रांसपेरेंट होता है वो है। सो, सबसे पहले तो यहाँ पे मैं आपको वाइजर दिखा देता हूँ। ये वाइजर है, इसकी जो प्राइसिंग है वो है 219 एंड समथिंग, इतना ही डिफरेंस है अगर आप सिर्फ सिंगल वाला इसका वाइजर वाला helmet लेते हो। सो स्क्रैच रेजिस्टेंट है। सो ये रहा। अब निकालते हैं helmet. सो गाइज ये है helmet, इसके अलावा और कुछ भी नहीं आता है। सो, मैंने ये जो कलर लिया है वो है रेड और ब्लैक में लिया है because मेरी जो बाइक है वो ब्लैक है, सॉरी रेड है एंड ब्लैक मेरा फेवरेट कलर है। सो, ये है helmet एंड काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है। एंड इसका एक और फीचर है जो कि है ये। सो, आप देख सकते हो इसमें एक स्विच के थ्रू, एक स्विच को प्रेस करने से इसका जो वाइजर है उसको आप ओपन कर सकते हो। एंड जब आप नीचे करोगे सो वो इतना अटक जाएगा। एक स्टेज है इसकी बेसिकली, इसको जब आप और नीचे करोगे सो ये बंद हो जाएगा। सो एक बारी जल्दी से मैं इसको पहन के दिखाता हूँ। सो, जैसा कि आप देख सकते हो अभी आपको साउंड थोड़ी सी कम आ रही होगी because helmet अभी लगा हुआ है एंड काफी अमेजिंग helmet है। इसके थोड़े से शॉर्ट्स मैं आपको दिखा दूंगा। एंड यहाँ पे एक मेन चीज मैं आपको और बताऊं, सो यहाँ पे helmet अभी मैंने पहना हुआ है एंड अगर मैं इसको मूव करता हूँ सो आप देख सकते हो ज्यादा मूव नहीं है, ग्रिप काफी अच्छी है, पैडिंग काफी अच्छी है। यहाँ पे मैं इसको उतार देता हूँ।
सो पैडिंग काफ़ी थिक दे रखी है इसमें एंड यहाँ पे एक फीचर और है इसका, ये जो पैडिंग है ये रिमूवेबल है, आप इसको रिमूव कर सकते हो एंड वॉश कर सकते हो, वॉशेबल है। सो, यहाँ पे आपको काफ़ी सारे एयर वेंट्स भी मिल जाते हैं, जैसा कि आप देख सकते हो ये, एंड यहाँ पे इस साइड में एक ये छोटा सा वेंट है एंड यहाँ पे फ्रंट में है, इसको आप ओपन या फिर क्लोज भी कर सकते हो। सेम ऐसे ही आपको मिलता है यहाँ पे, एक नीचे है बॉटम में, देन उसके ऊपर एक ये एयर वेंट यहाँ पे है। देन उसके बाद अगर बैक में बात करें सो बैक में भी यहाँ पे आपको एयर वेंट्स मिल जाते हैं। देन उसके बाद एक एयर वेंट आपको मिलता है इसके ऊपर। सो आप देख सकते हो ये इसका स्विच है, यहाँ से आप इसको, इसका वेंट जो है उसको ऑन और ऑफ कर सकते हो, मतलब इसका वेंट ओपन या इसको क्लोज कर सकते हो। उसके बाद मैं अगर इसकी पैडिंग की बात करूं सो आप पैडिंग यहाँ पे देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से पैडिंग है। एंड यहाँ पे ये मेरे, जब मैंने इसको पहना था सो मेरे चीक्स तक ये कवर कर रही थी पैडिंग। एंड यहाँ पे ये जो पैडिंग है आप इसको निकाल सकते हो, जैसा कि मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। सो पूरा निकालने में आई थिंक थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, बट यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा निकाल के दिखा देता हूँ। इस टाइप से यहाँ पे इसके हुक्स हैं, बटन्स हैं, जो कि जिससे आप निकाल सकते हो एंड वापस इसको लगा सकते हो। सो ये आप देख सकते हो, ये इस तरीके से पूरी की पूरी पैडिंग आपकी निकल जाएगी। सो आप देख सकते हो पूरी पैडिंग मैंने निकाल दी है यहाँ पे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो एयर वेंट्स के लिए यहाँ पे जगह भी है, ये जो आपको होल्स दिख रहे हैं जैसा कि आप देख सकते हो। एंड अगर इसकी पैडिंग दिखाऊं सो ये है इसकी पैडिंग एंड आप आराम से इसको वॉश कर सकते हो बिकॉज ये वॉशेबल है। सो तीन इसके जो पार्ट्स हैं वो इसके बाहर आ जाते हैं, जैसा कि आप ये तीन पार्ट्स देख सकते हो यहाँ पे। एंड इसको आप इजीली वॉश करके इसमें वापस फिट कर सकते हो। सो गाइज यही था helmet, आप देख सकते हो ये है नया helmet, कितना अमेजिंग लग रहा है। एंड यहाँ पे ये है मेरा पुराना helmet, ये जो नॉर्मल सा होता है वही helmet है। एंड काफ़ी बढ़िया ये एक helmet है, मैं ट्राई कर रहा हूँ, ट्राई क्या कर रहा हूँ, वैसे मेरा इतना शौक नहीं है, लेकिन देखते हैं क्या पता नई बाइक भी ले लूँ। सो, इसके शॉर्ट्स आपको बीच में दिख गए होंगे, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ये helmet कैसा लगा। एंड अगर आप इंटरेस्टेड हो इसको परचेज करने में सो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक। एंड जब आप अमेजॉन के लिंक पे जाओगे सो इसके इतने सारे कलर्स अवेलेबल हैं। मैंने लिया है रेड और ब्लैक में, sea green, green, blue, orange, काफ़ी सारे इसमें कलर्स हैं, आपको वैरायटी ऑफ कलर्स मिल जाएगी। सो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, एंड मैं मिलता हूं आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।